Hello दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। CG constable के लिए एक अच्छी अपडेट निकल के आई है दोस्तों, जो आरक्षक संवर्ग की भर्ती निकली हुई थी उसकी चयन प्रक्रिया से संबंधित। ठीक है, तो आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इसमें कितना कंपटीशन हो सकता है, कितने सेंटर बनाए गए हैं, कौन-कौन से सेंटर में दोस्तों कितने कितने लोग फिजिकल दिलाएंगे, टोटल ऐसे कितने कैंडिडेट हैं जितने लोगों का फिजिकल होने वाला है टोटल, उसके बारे में बात करेंगे। साथ में दोस्तों आपको फिजिकल कब तक हो सकती है इस संदर्भ में हम लोग बात करेंगे। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि यहाँ पे हर रेंज में आपका चयन कमेटी जो है गठित किया जा चुका है, उन, उनके सदस्य और अध्यक्ष का जो है चयन हो चुका है। ये बिलासपुर रेंज के हैं दोस्तों। इसी तरीके से सभी रेंज में जो है यहाँ पे कमेटी गठित किया जा चुका है। जो बिलासपुर रेंज में होगा उनका जो अध्यक्ष है श्री दिव्यांग कुमार पटेल, पुलिस अधीक्षक जिला रायगढ़। उसके अलावा और भी नाम आप देख सकते हैं जो कि सदस्य के रूप में यहाँ पे नामित किए गए हैं। चयन कमेटी गठित किया गया है, यानी कि इनके द्वारा जो है जो फिजिकल प्रोसेस है वो चयन जो है इनके द्वारा ही लिया जाएगा। इनके अध्यक्ष जो हैं श्री दिव्यांग कुमार पटेल रहेंगे बिलासपुर रेंज के। इसी तरह हर रेंज का जो है गठित किया जा चुका है। ठीक है, चयन समिति का ये जारी किया गया है दोस्तों सत्रह दस दो हज़ार चौबीस को। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों कितने कैंडिडेट हैं, कितने सेंटर आपके बनाए गए हैं। ठीक है, कि जहाँ पे ज़्यादा कैंडिडेट हैं, जिस रेंज में ज़्यादा जिले है वहाँ पे किसी किसी में दो सेंटर देंगे फिजिकल के लिए, किसी किसी रेंज में एक ही सेंटर बनाया गया है। टोटल यहाँ पे नौ सेंटर बनाया गया है। ठीक है, उसको हम लोग आगे देखने से पहले उसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ये पुलिस महानिरीक्षक को लिखा गया है, रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बिलासपुर, सरगुजा, बस्तर रेंज, सभी रेंजों को जो है ये भेजा गया है, जिसमें बताया गया है जिला पुलिस बल आरक्षक संवर्ग चयन परीक्षा वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस हेतु चयन समिति के गठन बाबत। अब इससे ये क्लियर हो जाती है दोस्तों को जो टेंडर वाला इशू था वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व आउट हो चुकी है। किसी न किसी को जो है टेंडर दिया जा चुका है, किसी प्राइवेट संस्था को फिजिकल कंडक्ट कराने के लिए, तभी जो है चयन समिति गठित किया जा रहा है। विषय अंतर्गत जिला पुलिस बल आरक्षक संवर्ग चयन परीक्षा वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस हेतु दिनांक चार दस दो हज़ार तेईस को जारी विज्ञापन के अनुक्रम में विज्ञापित पदों के विरुद्ध कुल सात लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ चौंसठ ऑनलाइन आवेदन प्राप्त हुए हैं। टोटल कैंडिडेट्स हैं दोस्तों सात लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ चौंसठ जिनका फिजिकल होने वाला है। अब यहाँ पे इतनी बड़ी संख्या देख करके आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है दोस्तों। सात लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ चौंसठ टोटल कैंडिडेट है जिनका फिजिकल होने वाला है। यहाँ पे एक कैंडिडेट जो है दो जिला तीन जिले में भी अप्लाई किए किए हैं, वो भी शामिल है यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे डरने वाली बात नहीं है कि इतनी बड़ी जनसंख्या है तो फिजिकल में बहुत ज़्यादा आपको कंपटीशन मिल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, दिलाएंगे सभी जगह फिजिकल, लेकिन जो है दोस्तों रिटन एग्जाम में आपका कंपटीशन कम रहने वाला है, क्योंकि वहाँ पे आपका एक ही ज़िले से रिटन एग्जाम दिलाएगा। कोई यदि दो तीन ज़िले से भी निकाल लेते हैं फिजिकल तो वो जो है एक ही ज़िले से दिलाने वाला है। ठीक है, तो टोटल कैंडिडेट्स को देख के यहाँ पे घबराना नहीं है।
प्राप्त आवेदन पत्रों के आधार पर भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत प्रथम चरण में दस्तावेज की जांच, शारीरिक नापतोल एवं शारीरिक दक्षता परीक्षा हेतु निम्नानुसार कॉलम क्रमांक थ्री में दर्शित अनुसार परीक्षा केंद्र निर्धारित किया गया है। कॉलम थ्री ये है दोस्तों, यहाँ पे ये परीक्षा सेंटर होगा, उसका नाम लिखा हुआ है। जैसे कि ये रायपुर का है, रायपुर में दो केंद्र बनाए गए हैं दोस्तों। एक तो आपका केंद्र क्रमांक एक है रायपुर में ही रहेगा, ठीक है, जिसमें बलौदा बाजार, भाटापारा, धमतरी, गरियाबंद और और महासमुंद, इतने लोगों का फिजिकल होगा रायपुर सेंटर में। रायपुर में होगा बयानवे हज़ार दो सौ पंचानवे लोगों का फिजिकल होगा टोटल पहला सेंटर में। रायपुर में ही दूसरा सेंटर है दोस्तों धमतरी, जिसमें पीटीएस माना रायपुर, रेल रायपुर, नेताजी सुभाष चंद्र बोस राज्य पुलिस अकादमी चंदखुरी रायपुर, एमटी पुल पुलिस मुख्यालय रायपुर। जो दूसरा सेंटर होगा दोस्तों धमतरी, उसमें अड़सठ हज़ार छः सौ चौरानवे लोगों का फिजिकल होगा, ठीक है। अब बात करते हैं दुर्ग में, तो दुर्ग में केवल एक ही सेंटर रहेगा, ठीक है, छिहत्तर हज़ार सात सौ अड़तीस कैंडिडेट का वहाँ पे फिजिकल होगा। राजनांदगांव की बात करें तो राजनांदगांव में एक ही सेंटर है, राजनांदगांव में ही होगा, पैंसठ हज़ार पाँच सौ उनतालीस लोग यहाँ पे फिजिकल दिलाने वाले हैं। बिलासपुर की बात करें तो बिलासपुर में दो सेंटर होगा, ठीक है, जिसमें एक सेंटर में बिलासपुर, मुंगेली, गौरेला पेंड्रा मरवाही और कोरबा इतना का फिजिकल होगा, जिसमें संतानवे हज़ार इकहत्तर कैंडिडेट जो है फिजिकल दिलाएंगे। जो दूसरा सेंटर होगा रायगढ़ में होगा, जहाँ पर रायगढ़, जांजगीर चांपा, सक्ती और सारंगढ़, बिलाईगढ़, इस जिले के लोग जो है केंद्र क्रमांक दो में इनका फिजिकल होगा। दूसरे सेंटर में सत्तर हज़ार तीन सौ सैंतीस कैंडिडेट जो है यहाँ पे फिजिकल दिलाएंगे। वहीं सरगुजा की बात करें दोस्तों तो सरगुजा में एक ही सेंटर रहेगा, ठीक है, जिसमें सरगुजा, जशपुर, कोरिया, बलरामपुर, रामानुजगंज, सूरजपुर, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर और पीटीएस मैनपाट, यहाँ के लिए बयासी हज़ार छः सौ चौरानवे कैंडिडेट जो है फिजिकल दिलाएंगे। बस्तर में दो सेंटर बनाए गए हैं, एक तो बस्तर में ही और दूसरा जो है कोंडागांव में, ठीक है। जो पहला सेंटर रहेगा बस्तर में, उसमें अट्ठासी हज़ार तीन सौ साठ कैंडिडेट जो है फिजिकल दिलाएंगे, और जो कोंडागांव है वहाँ पे छियानवे हज़ार एक सौ छत्तीस कैंडिडेट जो है फिजिकल दिलाएंगे, ठीक है। जिला आप पढ़ सकते हैं कौन कौन से जिला उस सेंटर के अंतर्गत आएंगे। टोटल सात लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ चौंसठ कैंडिडेट जो है यहाँ पे फिजिकल दिलाने वाले हैं। तो मैंने पहले भी बोला है दोस्तों, ये जो डेटा आप आंकड़ा देख रहे हैं सात लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ चौंसठ कैंडिडेट, इतनी बड़ी संख्या को देख के घबराने की ज़रूरत नहीं है। हर कोई दो जिला तीन जिला में अप्लाई किया है तो एक ही कैंडिडेट जो है दो तीन यहाँ पे काउंट है, ठीक है, ओवरऑल में। लेकिन रिटन एग्ज़ाम तो वो जो है एक ही जिले के लिए दिलाएगा। इसमें से भी दोस्तों कितने लोग जीडी के लिए हैं, कितने लोग चालक के लिए उस जिले में दिलाएंगे यानी कि उस सेंटर में, कितने लोग डीआर के लिए और कितने लोग आरक्षक टेट के लिए दिलाएंगे, उनकी भी संख्या यहाँ पे प्रदर्शित की गई है। उक्त भर्ती प्रक्रिया रेंज स्तर पर संपन्न होना है। अतः उक्त तालिका के कॉलम क्रमांक तीन में दर्शित केंद्रों की संख्या के अनुसार छत्तीसगढ़ पुलिस कार्यपालिक बल आरक्षक भर्ती तथा सेवा की शर्तें नियम दो हज़ार सात की कणिका छः में निहित प्रावधानानुसार भर्ती हेतु चयन समिति का गठन करने तथा प्रत्येक भर्ती केंद्र स्थल पर भर्ती कार्य संचालन हेतु आवश्यक अनुसचिवी बल कार्यपालिक बल की व्यवस्था सुनिश्चित करने का कष्ट करें। भर्ती प्रक्रिया हेतु निर्धारित कार्यक्रम की जानकारी पृथक से उपलब्ध कराई जाएगी। तो ये तो रही दोस्तों कि टोटल जो है आपके कैंडिडेट्स कितने हैं, कौन कौन से सेंटर जो है बनाए गए हैं, टोटल नौ सेंटर हैं और किस सेंटर में कितने कैंडिडेट जो है आपके फिजिकल दिलाने वाले हैं। अब मेन पॉइंट्स पे आते हैं दोस्तों कि आपका फिजिकल कब तक हो सकता है। हालांकि ये जो है चयन कमेटी का गठन किया जा चुका है, इसका मतलब ये नहीं है दोस्तों कि बहुत जल्दी अगले महीने या उसके अगले महीने जो है एक दो महीने में ये स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अब एक्चुअल में डेट बता पाना तो बहुत ही मुश्किल है, ठीक है, कोई भी नहीं बता सकता। विभाग इस समय अभी नहीं निर्धारण किया है तो कोई भी यूट्यूबर्स, चाहे मैं मैं रहूँ या चाहे कोई और, अपने से जो है एक डेट निर्धारण कर देना ये बहुत गलत बात है। लेकिन संभावित जो तिथि जा सकती है जिस महीने में, देखो अभी हाल ही में जो है फिर से भी आचार संहिता लगेगी क्योंकि नगरीय पंचायत चुनाव है और नगरीय पंचायत चुनाव भी इस बार एक साथ होने वाली है, ऐसा न्यूज़ के अकॉर्डिंग सुनने को मिल रही है। और वहाँ पे ऐसा नियम नहीं है कि आचार संहिता के बीच में नहीं लिया जा सकता, बिल्कुल लिया जा सकता है, क्योंकि उसके जो नियम है उसके आधार पर नई भर्ती प्रक्रिया के लिए जो है नोटिफिकेशन जो है नहीं जारी हो सकता है आचार संहिता के बीच में, नहीं कोई नई योजनाओं का जो है कार्यान्वयन जो है किया जा सकता है। हालांकि फिर भी जो है भर्ती जो है इस बीच में नहीं होने वाली है दोस्तों, क्योंकि ये जो नगरीय पंचायत चुनाव है उसमें बहुत बड़ी मात्रा में पुलिस बल की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि हर गांव में चूँकि ग्राम पंचायत चुनाव है, नगरीय पंचायत चुनाव है, तो हर गांव वगैरह में जो है मतदान केंद्र बनाए जाते हैं और हर केंद्र में दो तीन आरक्षक वहाँ पे आपका ड्यूटी देता है। यहाँ की स्टाफ की कमी पड़ जाती है तो एस एस बी वगैरह का भी यहाँ पे ड्यूटी कराया जाता है। छत्तीसगढ़ सशस्त्र बल के साथ साथ जो एस एस बी वगैरह हैं उनके भी जवान यहाँ पे बुलाए जाते हैं और उनके द्वारा जो है ये मतदान का कार्य जो है कंप्लीट कराया जाता है। तो इस बीच में चुनाव के बीच में बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। ये जो भर्ती होगा दोस्तों ग्रीष्मकाल तक जा सकती है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ठीक है। फिक्स तो कोई भी नहीं बोल सकता है, लेकिन नगरीय पंचायत चुनाव के बीच में जो है ये फिजिकल नहीं कराया जाएगा। ये जो फिजिकल है दोस्तों आपका जा सकता है ग्रीष्मकालीन में, तो अभी भी आपके पास चार पाँच महीने का समय है, ये मान के ही चलो।
ठीक है, कोई कितना भी बोले कि भाई एक ही महीने में हो जाएगा, अगले महीने में हो जाएगा, दो महीने में हो जाएगा, ये पॉसिबल नज़र नहीं आती है। लेकिन फिलहाल मुश्किल लग रहा है, नहीं हो पाएगी, आपका ग्रीष्मकाल में ही ये जाने वाला है। तो आज की वीडियो में इतनी ही है दोस्तों, और मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी प्रकार की अपडेट्स आप पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।